कुस्मरा में मैनपुर रोड पर रखे तीन के खोखे में कोल्डरिंग एवं पान तमबाकू की दुकान थी आज सुबह शॉट सर्किट से पहले फ्रिज में फॉल्ट हुआ बाद में आग लगने के साथ तेज धमाके से खोखे के पर खचे उड़ गए ये घटना रजत्रिवेदी के मकान के सामने हुई धमाके और आग लगी देख रजत्रिवेदी वा अन्य सभी लोग आग बुझाने में लग गए परंतु अती जल्दी आग बुझाने के चकर में रजत्रिवेदी घायल हो गए ऐसी घटना की पुन्रावरती ना हो इसके लिए बिजली विभाग को सघन अभ्यान चलाकर खोल्डरिंग के खोखो पर अवैध कनेक्शन से चल रहे फिरिजों पर अंकोश लगाने में ततपरता दिखानी चाहिए